नमस्कार, आप सभी का हमारे इस YouTube channel gyanmastieducation परिवार में आप सभी का स्वागत है। आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। तो ये वीडियो रीट मुख्य परीक्षा के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट परीक्षा के लिए है और इम्पोर्टेंट टॉपिक है। रीट मुख्य परीक्षा में चाहे एल वन की बात हो चाहे एल टू की बात हो, ये दोनों ही लेवल में राजस्थान के प्रमुख अनुसंधान केंद्र पूछे जाएंगे। तो ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है, इस वीडियो को आप पूरा देखें। आज की इस वीडियो हम बात करेंगे राजस्थान के प्रमुख अनुसंधान के बारे में। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड लाइक ज़रूर करें। तो राजस्थान के प्रमुख सांस्कृतिक कार्यक्रम स्थल के बारे में बात करेंगे, राजस्थान के प्रमुख शोध संस्थान एवं संग्रहालय के बारे में बात करेंगे, राजस्थान की प्रमुख अकादमियों के बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों, केंद्रीय भू भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान की बात करते हैं। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान की बात करते हैं तो ये है दोस्तों अविकानगर टोंक में। और बात करें केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान अविकानगर टोंक में भी स्थित है। यानी अविकानगर जो टोंक जो है वहाँ पर दो प्रमुख अनुसंधान केंद्र हैं। ये तो एक तो है भेड़ और ऊन का अनुसंधान केंद्र, एक है केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान। तो भेड़ और बकरी दोनों की बात करें तो ये है अविकानगर टोंक की। और बात करें साथ में अरबी फारसी शोध संस्थान की बात करें तो ये टोंक में है। और आप सभी को जा, आप सभी जानते हैं जो तीनों जो है टोंक में है। और टोंक में कहा जाता है, टोंक को नवाबों की नगरी कहा जाता है, आप सभी को पता है। टोंक में एक जो प्रमुख स्थल है वो है सुनहरी कोठी के भी टोंक में स्थित है। बात करें तो इसको राजस्थान का लखनऊ भी कहा जाता है टोंक को। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं आगे की। आगे की बात करें तो बकरी एवं विकास एवं चारा उत्पादन परियोजना जो स्विट्जरलैंड के सहयोग से है और ये है रामसर अजमेर में। और आप सभी को पता ही है एक रामसर साइट है राजस्थान में, और आप सभी को पता है वो है सांभर झील के, के पास है। और रामसर साइट में इसको नामित किया गया है। तो वहीं पर बकरी बकरी और विकास एवं चारा उत्पादन परियोजना चलाई जा रही है स्विट्जरलैंड के सहयोग से।
अब बात करें भेड़ और ऊन प्रसंस्करण संस्थान की बात करें, यानी देखो उधर बात की थी अविकानगर टोंक में बात की थी हमने किसकी, भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान की बात करें तो उसके पास में ही जस्ट भेड़ और ऊन जो प्रसंस्करण संस्थान खोला गया वो खोला गया जयपुर के अंदर। अब बात करें दोस्तों, बात आती है कि केंद्रीय ऊन विकास बोर्ड की स्थापना कहाँ हुई, तो ऊन विकास बोर्ड की स्थापना जोधपुर में की गई। और बात करें साथ में ही भेड़ रोग अनुसंधान प्रयोगशाला की बात करें तो ये भी जोधपुर में है। और रक्षा प्रयोगशाला की भी बात करें तो ये भी जोधपुर में है। अब बात करें दोस्तों केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान अनुसंधान संस्थान की बात करें तो काजरी जोधपुर में इसकी स्थापना की गई। पहले इसको देखा जाए तो शुष्क क्षेत्र संस्थान के रूप में इसको चिन्हित किया गया था उसके नाम के रूप में, लेकिन बाद में इसको उन्नीस सौ उनसठ में मरुस्थलीकरण के विस्तार को रोकने के लिए उन्नीस सौ उनसठ में काजरी की स्थापना की गई। और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि काजरी का फुल फॉर्म भी पूछी जा सकती है आपसे, तो इसकी जो फुल फॉर्म है वो है central arid zone research institute. और बात करें दोस्तों यहाँ पर एरिड शब्द का प्रयोग हुआ है और एरिड जो एरिड सोल्स जो मृदा पाई जाती है तो वो भी राजस्थान में जो मरुस्थली जो क्षेत्र है वहाँ पर पाई जाती है। यानी रेतीली मृदा को वैज्ञानिक जो नाम है उसका नाम है एरिडी सोल्स। अब बात करें दोस्तों शुष्क वन अनुसंधान संस्थान आफरी, वो भी जोधपुर में है। शुष्क वन की बात करें, शुष्क वन है, शुष्क क्षेत्र है, वो देखो वो मरुस्थल क्षेत्र में आता है, तो जहाँ पर मरुस्थल होगा वहाँ पर शुष्क वन भी पाए जाएंगे, तो वो भी कहाँ पड़ता है, जोधपुर। तो एरिड फॉरेस्ट research इंस्टीट्यूट इसके फुल फॉर्म है आफरी की, पूछी भी जा सकती है, इसको आप ध्यान में रखना। एरिड फॉरेस्ट research इंस्टीट्यूट ये आफरी की फुल फॉर्म है। और मैंने काजरी की बता दी है, central arid zone research institute, और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी काजरी जोधपुर में। अब बात करें दोस्तों, इसके साथ बात करें राज्य सुदूर संवेदन उपयोग केंद्र, राज्य सुदूर संवेदन उपयोग केंद्र की बात करें तो ये भी जोधपुर में है। और साथ में बात करें राजस्थान में एन वी पी जी आर का प्रादेशिक केंद्र की बात करें वो भी जोधपुर में है। और दोस्तों ये भी पूछा जा सकता है कि एन वी पी जी आर का फुल फॉर्म क्या है, तो इसका फुल फॉर्म है national bureau of plant genetic resource, ये इसकी फुल फॉर्म है, आप ये ध्यान में रखने का। अब बात करें दोस्तों राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र की बात करें तो ये सेवर में है, वो है नाइनटी नाइनटीन नाइन्टी थ्री में इसकी इसकी स्थापना की गई थी भरतपुर में। आप सभी को भी पता है कि भारत का सरसों प्रदेश किसके ना किसको जाना जाता है, तो वो कहते हैं राजस्थान को कहते हैं, सरसों प्रदेश के भी नाम से जाना जाता है। और बात करें भरतपुर में जो एक तेल चलता है, तेल कारखाना है, इंजन छाप, इंजन छाप जो कारखाना है वो भी भरतपुर में पाया जाता है। और बात करें वीर बालक तेल की बात करें, उसका कारखाने की बात करें तो वो है जयपुर के अंतर्गत। अब बात करें दोस्तों राष्ट्रीय मसाला बीज अनुसंधान केंद्र, तो राष्ट्रीय जो मसाला बीज अनुसंधान के ये तवीजी तवीजी अजमेर में स्थित है, आप सभी को पता है। आ, बात करें मसालों मसालों के नगरी किसे कहा जाता है, तो केरल को कहा कहा जाता है, आप सभी को पता है। अब बात करें दोस्तों राजस्व राजस्थान राजस्व अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान अजमेर, आप सभी को पता है जब राजस्थान का राजस्व विभाग कहाँ से काम करता है, अजमेर से काम करता है, तो वहीं राजस्थान राजस्व अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान खोला गया, किसके अंतर्गत, अजमेर के अंतर्गत। अब बात करते हैं दोस्तों आगे की। अब बात करें दोस्तों अठारह सौ अठासी वो उन सॉरी उन्नीस सौ अट्ठासी और नवासी में अजमेर में राज्य कुक्कुट, कुक्कुट का मतलब होता है मुर्गा, प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना की गई। यह राज्य का एकमात्र कुक्कुट प्रशिक्षण संस्थान है। और आप सभी को पता है कड़कनाथ योजना चलाई गई है, वो कुक्कुट से संबंधित है। आ, आप सभी को पता है वो किस ज़िले से चलाई गई है, वो डूंगरपुर से चलाई गई है, आप सभी को पता है। अब बात करें दोस्तों अठारह सौ नवासी नब्बे में बागवानी निदेशालय की भी स्थापना की गई, कहाँ की गई, अजमेर में की गई। और ये कुक्कुट वाली जो बात है वो भी कहाँ की गई, अजमेर में की गई। अब बात करें केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्थान कहाँ स्थित है, तो वो बीकानेर में स्थित है। शुष्क बागवानी क्षेत्र मैंने बता दिया कहाँ है, बीकानेर में है। और बात करें राज भारत का बगीचा किसे कहा जाता है, तो भारत के बगीचे की बात करें तो ये कहा जाता है दोस्तों बेंगलोर को कहा जाता है। किसको कहा जाता है दोस्तों, बेंगलोर को कहा जाता है। अब बात करें दोस्तों राष्ट्रीय ऊन अनुसंधान केंद्र की बात करें तो जोहड़ बीड़ को कहा जाता है। और आप सभी को पता है ऊँट को जो है राज्य पशु के रूप में, पालतू पशु के सॉरी ऊँट को भी पालतू पशु के रूप में स्वीकार भी किया गया है, राज्य पशु के रूप में। ये बात कब की है आप सभी को पता होना चाहिए। ये बात वसुंधरा के ज़माने में 2014 की है, तब उसको पालतू राज्य पशु का दर्जा दिया गया था। अब बात करें राष्ट्रीय घोड़ा अनुसंधान बीकानेर में भी स्थित है और बेर अनुसंधान केंद्र भी बीकानेर में है। आप सभी को है गरीब का सेब किसको कहा जाता है, गरीब का सेब किसको कहा जाता है, comment पर मुझे बताएं। तो दोस्तों गरीब जो गरीब का बेर कहा जाता है वो गरीब का सेब कहा जाता है, वो बेर को कहा जाता है। दोस्तों खजूर अनुसंधान केंद्र की बात करें तो भी ये भी बीकानेर में है। खजूर अनुसंधान केंद्र कहाँ है दोस्तों, बीकानेर में स्थित है।
अब बात करें दोस्तों आगे की, कपास अनुसंधान केंद्र कहाँ है? श्री गंगानगर में। आप सभी को पता है कि राजस्थान के अंदर कपास जो है सर्वाधिक उत्पादन किस ज़िले में होता है? तो श्री गंगानगर में होता है। वैसे हालांकि देखा जाए कपास जो है सर्वाधिक मात्रा में हाड़ौती क्षेत्र में हो जा पाया जाता है, क्योंकि वहाँ पर काली मृदा पाई जाती है। वहाँ काली मृदा पाने पाए जाने का कारण क्या है, वहाँ क्या है जो, जो पठारी प्रदेश का जो निर्माण हुआ है वो ज्वालामुखी लावा से बना है, इसलिए उसको वहाँ पर काली मिट्टी पाई जाती है। और काली मिट्टी जो है कपास के लिए बहुत उपयोगी होती है। लेकिन कपास अनुसंधान केंद्र क्योंकि सर्वाधिक उत्पादन श्री गंगानगर में होता है, इसलिए कपास अनुसंधान श्री गंगानगर में है। बात करें दोस्तों केंद्रीय पशु प्रजनन फार्म की बात करें तो सूरतगढ़ श्री गंगानगर में। आप सभी को पता है कि कृषि राजस्थान का <coughs> सॉरी राजस्थान का सबसे बड़ा कृषि फार्म कहाँ स्थित है? तो वो भी सूरतगढ़ श्री गंगानगर में है। और दूसरे बात करें दूसरे राजस्थान का सबसे बड़ा जो कृषि फार्म कहाँ स्थित है तो वो भी देखे जाए तो जैतसर है श्री गंगानगर में, वहाँ पर स्थित है दूसरा सबसे बड़ा। अब बात करें चारा बीज उत्पादन फार्म कहाँ स्थित है, मोहनगढ़ जैसलमेर में। और ये भी पता होना चाहिए मोहनगढ़ में आप देखा जाए तो इंदिरा गांधी जो नहर है उसका अंतिम बिंदु भी मोहनगढ़ जैसलमेर को माना जाता है। वहाँ से एक शाखा निकलती है, आप सभी को पता है, और रामदेव शाखा बोलते हैं, पता नहीं ऐसे ऐसे ही बोलते हैं उसको। और बात करें दोस्तों साथ में मोहनगढ़ में देखा जाए जैसलमेर के पोकरण से लेकर मोहनगढ़ तक एक जल भूगर्भीय जल पट्टी पाई जाती है, उसको क्या कहते हैं दोस्तों, ये मुझे comment बॉक्स में लिख कर बजाएं बताएं। बाजरा अनुसंधान केंद्र की बात करें तो ये बाड़मेर में है दोस्तों। और राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद की बात करें यानी एस सी ई आर टी की बात करें तो ये अपना उदयपुर में है। और बात साथ में बात करें माणिक्यलाल माणिक्यलाल वर्मा आदिमजाति शोध एवं सर्वेक्षण संस्थान, वो भी उदयपुर में है। और बात करें साथ में राजस्थान में सौर वेधशाला कहाँ स्थित है, ये सभी को पता होना चाहिए। राजस्थान में जो सौर वेधशाला है फतेह सागर झील के बीचों बीच में है। आप सभी को पता न चाहिए चलना चाहिए ये कहाँ पर स्थित है, राजस्थान के उदयपुर जिले में है। और वो भी किस झील के अंतर्गत है, फतेह सागर झील के अंतर्गत है। अब बात करें तो दोस्तों राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण ब्यूरो का पश्चिमी क्षेत्र क्षेत्रीय जो केंद्र है वो कहाँ पर है, वो भी उदयपुर में है। आगे की बात करें दोस्तों राज्य स्तरीय भैंस प्रजनन केंद्र <clears throat> बात करें तो बल्लभनगर उदयपुर में है। और राष्ट्र बात करें तो मुर्रा भैंस की जो प्रजनन केंद्र की बात करें तो ये कुबेर भरतपुर में भी स्थित है। <clears throat> अब बात करें भारतीय मानव विज्ञान सर्वेक्षण पश्चिमी क्षेत्र की बात करें तो भी उदयपुर में है। राजस्थान के मौसम विभाग की वेधशाला की बात करें तो वो उदय सॉरी जयपुर में है। और ये कहाँ पर स्थित है ये आपको पता होना चाहिए, तो ये है जंतर मंतर में स्थित है। कहाँ स्थित है दोस्तों? जंतर मंतर में है, ये आपको पता चाहिए। और ये comment बॉक्स में ये बताना है कि ये किसके राजा, किस राजा के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, ये comment बॉक्स में मुझे ज़रूर लिख कर बताएं। अब बात करें दोस्तों आगे की, तो राजस्थान कृषि अनुसंधान संस्थान की बात करें तो ये दुर्गापुरा जयपुर में है। और राष्ट्रीय आयुर्वेद शोध संस्थान की बात करें तो ये भी जोध सॉरी जयपुर में स्थित है। राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान दुर्गापुरा जयपुर में है। ऐसे ही राष्ट्रीय आयुर्वेद शोध संस्थान जो है जयपुर में स्थित है। कृषि अनुसंधान केंद्र बांसवाड़ा द्वारा विकसित संकर किस्म माही कंचन किस फसल से संबंधित है? तो माही कंचन और माही धवल जो दोनों की दोनों जो फसल हैं उनका संबंध किस किस फसल से, दोनों किस्म है माही कंचन और माही धवल, ये किस फसल से संबंधित है? तो ये है मक्का से दोस्तों। किससे है? मक्का से। अब देखो मक्का के लिए देखा जाए वास्तव में तो कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है, तो ला, लाल मिट्टी जो होती है पर्वतीय, वो इसके लिए बहुत ही उपयुक्त मानी जाती है। केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग शोध संस्थान सीरी की बात करें तो ये पिलानी झुंझुनू में, और केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग शोध संस्थान जो सीरी है वो पिलानी झुंझुनू में स्थित है। श्रेणी विद्युत अनुसंधान एवं विकास केंद्र सी ई आर डी सी की स्थापना जो की गई वो बीकानेर में है। राष्ट्रीय सूकर फार्म की बात करें, सुअर फार्म की बात करें या सूकर के, वो अलवर में स्थित है। अब बात करें दोस्तों राजस्थान में, राजस्थान में नौ शैक्षिक संभाग हैं और राजस्थान में दस कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। और साथ में बात करें राजस्थान में प्रौद्योगिकी विभाग की स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। और बात करें राजस्थान के प्रमुख सांस्कृतिक कार्यक्रम स्थल की बात करें तो राजस्थान फाउंडेशन की स्थापना तेईस मार्च दो हज़ार एक में की गई। भवानी नाट्यशाला की स्थापना झालावाड़ में की गई थी। और बात करें भवानी नाट्यशाला की स्थापना उन्नीस सौ इक्कीस में की गई और ये ओपेरा शैली पर आधारित है। तो यानी भवानी नाट्यशाला की बात करें, ये पूछा जाए तो कहाँ है? झालावाड़ में है। राजस्थान फाउंडेशन की बात की जाए तो तेईस मार्च दो हज़ार एक में इसकी स्थापना की गई। भवानी नाट्यशाला की स्थापना की बात करें तो उन्नीस सौ इक्कीस में की गई। राजस्थान पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग की बात करें तो ये जयपुर में है और इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचास में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ पचास में की गई थी। इस विभाग द्वारा द रिसर्चर नामक पत्रिका का प्रकाशन पूछा, प्रकाशित किया जा, पूछा भी जा सकता है कि राजस्थान पुरातत्व एवं संग्रहालय विभाग जयपुर के द्वारा कौन सी पत्रिका का प्रकाशन किया जाता है, तो उसका नाम भी पूछ सकते हैं, तो इसका आंसर होना चाहिए द रिसर्चर, ये पत्रिका है। और राजस्थान ब्रज भाषा अकादमी है वो जयपुर में स्थित है। और इसकी बात की जाए तो त्रैमासिक यानी तीन महीने बाद इस पत्रिका का ब्रज शतदल का प्रकाशन किया जाता है। पत्रिका का नाम है ब्रज शतदल, ये तीन महीने बाद प्रकाशित की जाती है। अब बात करें राजस्थान सिंधी अकादमी जयपुर में स्थित है। रिहाड़ नामक पत्रिका प्रकाशित की जाती है इसके द्वारा। राजस्थान सिंधी अकादमी जो है वो जयपुर में है और रिहाड़ नामक पत्रिका इसकी प्रकाशित की जाती है। राजस्थानी भाषा साहित्य एवं संस्कृति अकादमी की बात करें तो बीकानेर में है। इसकी स्थापना जो कि उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी और इसकी जो मासिक पत्रिका निकलती है उसका नाम है जागती जोत का प्रकाशन होता है। कहाँ से होता है? बीकानेर से होता है। इसकी स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। अब क्वेश्चन आता है राजस्थान साहित्य अकादमी की बात करें तो राजस्थान साहित्य अकादमी उदयपुर में है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी और इसके द्वारा देखा जाए मधुबती मधुबती पत्रिका का मासिक पत्रिका का प्रकाशन निकलता है और सर्वोच्च पुरस्कार दिया जाता है, मीरा पुरस्कार दिया जाता है। जो बढ़िया लेखक होते हैं, बढ़िया उनकी कृति जो प्रसिद्ध होती है और या कवि होते हैं, उनको मीरा पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। हालांकि देखा जाए बड़ी बात नहीं है। इस मधुबती प्रकाशन से मेरी एक कविता है वो भी प्रकाशित हो चुकी है वो नाम से, और एक मेरे दोस्त हैं उनका एक निबंध भी प्रकाशित हो चुका है। अब बात करें राजस्थान संगीत नाटक अकादमी की बात करें तो ये जोधपुर में स्थित है। नाटक अकादमी की बात करें तो जोधपुर में है और राजस्थान संगीत संस्थान की बात करें तो ये जयपुर में है। और आप सभी को पता है जवाहर कला केंद्र कहाँ है, वो भी जयपुर में स्थित है। अब बात करें पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र के लिए उदयपुर को सेलेक्ट किया गया है। पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर है। प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान जो है वो जोधपुर में है और इसकी स्थापना 1955 में की गई। 1950 में राजस्थान सरकार द्वारा संस्कृत विभाग की स्थापना की गई। 1955 में संस्कृत विभाग का पुनर्गठन और नाम बदलकर प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान रखा गया। और राजस्थान ओरिएंटल अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? जोधपुर में स्थित है। अब बात करते हैं राजस्थान राज्य अभिलेखागार की बात करें तो कहाँ पर स्थित है? बीकानेर में। इसकी स्थापना 1955 जयपुर में की गई थी, लेकिन उसको बात की रहे 1960 में इसको जयपुर से बीकानेर स्थानांतरित कर दिया गया था।
अरबी फारसी शोध संस्थान की बात कर चुके हैं हम, टोंक में है। टोंक को नवाबों की नगरी कहा जाता है, राजस्थान का लखनऊ कहा जाता है। अरबी जो शोध संस्थान में औरंगजेब द्वारा लिखित पुस्तक आलमगिरी कुरान पूछा जा सकती है। औरंगजेब द्वारा लिखित पुस्तक आलमगिरी कुरान और शाहजहाँ द्वारा लिखित पुस्तक कुरान कलाम कहाँ रखी है? तो कुरान कलाम शाहजहाँ के द्वारा लिखित और आलमगिरी कुरान ये औरंगजेब द्वारा लिखित, ये अरबी फारसी शोध संस्थान टोंक में रखी हुई हैं। अब बात करें जैसलमेर संग्रहालय राजस्थान का सबसे प्राचीन वस्तु वस्तुओं का संग्रहालय है। जनजाति संग्रहालय उदयपुर में है, क्योंकि जनजाति क्षेत्र सर्व सर्वाधिक उदयपुर क्षेत्र में, उदयपुर संभाग में पाई जाती है, इसलिए जनजाति संग्रहालय उदयपुर में स्थित है। केंद्रीय संग्रहालय या अल्बर्ट हॉल म्यूजियम आप सभी को पता है जयपुर में स्थित है। रूपायन शोध संस्थान बोरुंदा जोधपुर में स्थित है, जिसकी स्थापना 1960 में की गई थी। और इसके संस्थापक की बात करें तो कोमल कोठारी और विजयदान थेटा थे। कोमल कोठारी की बात करें तो वो उदयपुर से निवास करते हैं, बिलोंग करते हैं और विजयदान थेटा आपको सभी को पता है। कार्य की बात करें तो राजस्थानी कला का संचय करना इनका है। कोमल कोठारी ने गुडला लोक नृत्य को प्रोत्साहन दिया। इन्हें पद्मश्री, पद्म भूषण और राजस्थान रत्न पुरस्कार भी मिल चुका है। इसको कोमल सिंह कोठारी को। अब बात करें दोस्तों राजस्थान लोक कला मंडल की, तो ये उदयपुर में स्थित है और इसकी स्थापना 1942 में देवी लाल सामर द्वारा की गई थी और यह कठपुतली खेल के लिए प्रसिद्ध है। देवी लाल सामर की पुस्तक राजस्थान का लोकगीत जो है वो बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक है। इसके लेखक जो है देवीलाल सामर है। क्योंकि अब इस इस पुस्तक को भी ध्यान में रखना चाहिए, क्योंकि देवीलाल सामर जो है राजस्थानी साहित्य भी दे रखा है अपने टॉपिक में, तो उसको भी याद रखना चाहिए। अब बात करते हैं दोस्तों शार्दुल म्यूजियम की बात करें तो ये बीकानेर में स्थित है। जयपुर महाराजा सवाई राम सिंह सेकंड द्वारा अठारह सौ सत्तावन में मदरसा ए हुनरी की स्थापना की, जिसका अठारह सौ छियासठ में नाम बदलकर राजस्थान स्कूल ऑफ आर्ट्स एवं क्राफ्ट कर दिया गया। तो ये कहाँ पर है? जयपुर में स्थित है। जिनभद्र सूरी ज्ञान भंडार कहाँ स्थित है? जैसलमेर में स्थित है। इसकी स्थापना 1980 में की गई। राजस्थान संस्कृत अकादमी की स्थापना की गई। इस अकादमी का सर्वोच्च जो पुरस्कार है वो माघ पुरस्कार है। पोथी खाने की बात करें तो जयपुर में स्थित है, यानी जो खाना खाना की बात करें तो खाने की बात आए तो वो समझ लेना जयपुर में स्थित है, चाहे कौन सा भी खाना हो। तीरंदाजी खे, खेल अकादमी की बात करें तो उदयपुर में है। राजस्व मंडल की बात करें तो अजमेर में है। मगरा लोक कला मंडल की बात करें तो ये भी अजमेर में है। राजस्थानी शोध संस्थान की बात करें तो ये जोधपुर में है। और मारवाड़ लोक कला मंडल मारवाड़ नाटक संस्थान की बात करें जोधपुर में है और इसकी स्थापना लक्ष्मण दास डांगी के द्वारा की गई थी।
बात करें दोस्तों अंत में मरुधर लोक कला मंडल की बात करें तो जोधपुर में स्थित है। इसकी स्थापना जो की गई थी वो गणपत लाल डांगी के द्वारा की गई थी। और बात करें अंत में संदीक सद्दीक खां मागड़ियार लोक कला एवं अनुसंधान परिषद लोक रंग की बात करें तो ये जयपुर में है। इसकी स्थापना 2002 में की गई थी। सद्दीक खां जो थे खड़ताल वादक थे, बहुत प्रसिद्ध थे। और अंत में बात करें राजस्थान राज्य आयुष अनुसंधान केंद्र की स्थापना जयपुर में की गई, सॉरी अजमेर में की गई। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा comment करके मुझे ज़रूर बताएं, comment ज़रूर करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। और वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताएं। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें दोस्तों।